Hello friends, welcome to the channel Chalo learn karte hai. मेरा नाम है Manisha. तो फ्रेंड्स, आज मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ ukg hindi के worksheet, जिससे आप बच्चों को आप बहुत ही आसानी से पढ़ा सकते हैं। तो फ्रेंड्स, आज हम पढ़ेंगे कि worksheet में हम बच्चों को ukg के क्लास के बच्चों को क्या दे सकते हैं जिससे उनका जो माइंड है वो इन्हेंस हो, ठीक है, कि ukg में वो क्या पढ़े, या फिर आप इसको एग्जाम के तौर पे भी देख सकते हैं। एग्जाम का जो सीट दिया जाता है वो उनमें उनको क्या मिलेगा और ukg का syllabus जो भी आप कह लीजिए, ठीक है। तो मैं आज ukg का worksheet hindi का syllabus आपके साथ शेयर कर रही हूँ। तो जैसे देखिए ukg में क्या होता है, क से ज्ञ और अ से अ तक lkg में बच्चों को सिखा दिया जाता है, ठीक है। ukg में भी इसका, इसको फिर से दोबारा लिखने के लिए दिया जाता है, क से ज्ञ और अ से अ तक ये तो दिया ही जाएगा। फिर आपको नाम भी लिखने को दिया जाता है, जैसे अ से अनार दो दो नाम, ठीक है। देखिए ये स्कूल पे भी डिपेंड करता है कि कौन सा स्कूल कैसे अपना चलाते हैं, ओके। और जैसे मेरे बच्चों को जो पढ़ाया गया है वो मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ, ठीक है। तो उसको अ से दो दो, मतलब अ से अ से अ, अ तक और क से ज्ञ तक दो दो नाम लिखने के लिए दिए गए हैं, ठीक है। जैसे अ से अनार, अ से अदरक, आ से आम, आग, ठीक है, छोटी से इमली, फिर आपको हो जाएगा स्त्री, स्त्री यानी ये छोटी ई, आधा स त र में बड़ी स्त्री यानी आयरन, ठीक है। और बड़ी से आपको हो गया ईख, बड़ी से ईंट। तो इस तरह से आप दो दो उनको सिखाइए, लेकिन अगर उनके स्कूल में एक ही एक शब्द लिखने को दिए जाते हैं तो एक ही एक उन्हें सिखाइए, ठीक है। ये स्कूल पे डिपेंड करता है, मैं पहले ही आपको क्लियर कर दे रही हूँ। फिर आपको उसी तरह क से दो दो, ख से दो दो, ठीक है, इस तरह से आप उन्हें बताइए, उन्हें लिखने के लिए दीजिए। उसके बाद फिर आता है चित्र पहचान कर नाम लिखने के लिए। जैसे आम का फोटो आपने बना दिया, फिश का फोटो बना दिया। अगर आपसे ड्राइंग अच्छी ना बने तो कोई बात नहीं, बच्चों को आप पहले ही क्लियर कर दें कि ये आम का फोटो है, ये मछली का फोटो है, ये घर है, ठीक है। तो कम से कम बच्चा ये तो देख के समझ लेगा कि हाँ मम्मी ने जो ड्राइंग बनाया है वो उससे ही रिलेटेड है, ठीक है। तो उस, उस पर आपको कोई चिंता नहीं करनी है, बस आप अगर ड्राइंग नहीं बना सकते हैं तो वो आप बच्चों को क्लियर कर दें पहले ही। तो फिर बच्चे देख करके अपना चित्र का नाम लिखेंगे, ठीक है। जैसे ये आम है तो आम, ये छाता है तो छ में आ छा, त में आ ता, इस तरह से, ठीक है। तो ये भी आता है बच्चों को चित्र पहचान कर नाम लिखने के लिए।
अब फिर वो नाम लिखने के लिए हो गया, फिर मिलान करो। तो बच्चों को तो इन चीज़ों में बहुत मन लगता है मैचिंग करने में। तो ये कलश है तो कलश, ये झंडा है तो झंडा, ठीक है। इस तरह से उन्हें देना है मैचिंग करने के लिए। पतंग है तो पतंग पे बच्चे करेगा, मटर है तो मटर पे करेगा, फिर गमला है तो गमला पे करेगा, ठीक है। इस तरह से आप मैचिंग करने के लिए आपको जो भी ड्राइंग आती हो, जो भी उनको पढ़ना है पढ़ना हो उनके syllabus में हो, वो आप मैचिंग करने के लिए दे उन्हें। अब बच्चे क्या है, स्वर को पहचानते हैं कि नहीं, व्यंजन को पहचानते हैं कि नहीं, इसके लिए उन्हें स्वर को गोला करो, ठीक है। इस तरह से आपको दे देना है, इससे आपको पता चल जाएगा कि वो स्वर को पहचानते हैं कि नहीं, ठीक है। तो स्वर को गोला करो, तो जैसे अ है तो ये गोला कर देगा बच्चा। फिर क्या है, क ख व्यंजन है, छोटी ई है तो ये गोला हो जाएगा, छोटा ओ है तो ये गोला हो जाएगा, ओ है तो ये गोला हो जाएगा, ए भी गोला हो जाएगा। तो इस तरह से बच्चों को स्वर को देना है गोला करने के लिए। सेम इसी तरह व्यंजन को गोला करने के लिए देना है, ठीक है। तो म प, अगर स्वर व्यंजन की पहचान नहीं है तो आप उन्हें पहले तो पहचान करा दें कि अ से अ तक स्वर कहलाते हैं और क से ज्ञ तक व्यंजन कहलाते हैं। तो इस तरह से फिर बच्चे जब समझ जाएं तब फिर आप उन्हें ये करने के लिए दें। अब व्यंजन को गोला करना है तो म म प क ये सब व्यंजन हो गया, ट फ, ठीक है। तो व्यंजन को बच्चे इस तरह से गोला कर देंगे। अब मिलते जुलते शब्द भी बच्चों को दिए जाते हैं, ठीक है। मिलते जुलते शब्द जैसे कल कल है तो फल फल हो जाएगा, फल फल, बस बस है, एक ही लिखने के लिए दिया, दिया जाता है। मिलते जुलते शब्द कहीं दो दो दिए जाते हैं, ठीक है, दो लिखने को दिए जाते हैं। छ त छत तो म त मत, रख रख तो चख चख, इस तरह से मिलते जुलते शब्द यानी कि रेमिंग वर्ड। रेमिंग वर्ड पर मैंने वीडियो बनाया हुआ है, आप हो सके तो चेक कर लीजिएगा, मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स या लिंक में ऊपर डाल दूंगी, ठीक है। फिर है आपको आ की मात्रा वाले शब्द, ठीक है। आ की मात्रा वाले शब्द में जैसे जिसमें डंडा लगा हो, आ की मात्रा हो, जैसे माँ, म में आ माँ, ल में आ ला, माला, ठीक है, माला, बाला, ठीक है, चाचा, मामा, सब में पापा, इस तरह से आ की मात्रा वाले शब्द ये बच्चों को ukg में पांच ही लिखने के लिए दिए जाते हैं, ठीक है, ज्यादा नहीं दिया जाता है, पांच लिखने के लिए दिया जाता है। फिर रंगों के नाम, तो वही काला, सफेद, हरा, जो इजी वे में हो, जो इजी हो लिखने में उनको, वही आप रंगों के नाम दीजिए, ठीक है। नीला, पीला, काला, हरा, ओके, सफेद, इस तरह से पांच लिखने को देना होगा। फिर दिनों के नाम, सोमवार, मंगलवार, बुधवार, गुरुवार, शुक्रवार, शनिवार, रविवार। और हाँ, एक चीज़ आप ये भी बता सकते हैं बच्चों को, मैंने तो यही ट्रिक अपनाया था अपने बच्चों को याद कराने के लिए कि जैसे जितने भी दिन होते हैं, दिनों के नाम में जितने भी आपको ई की मात्रा लगती है वो छोटी ई की मात्रा लगती है, ठीक है। जैसे अगर जैसे अगर रविवार है तो व में छोटी की मात्रा लगेगी, ठीक है। और जैसे शनिवार है तो न में भी छोटी ई की मात्रा लगेगी। तो आप इस तरह से बच्चों को याद करा सकते हैं कि अगर ई आता है दिनों के नाम में, जैसे रविवार शनिवार, तो छोटी ई ही लगाना है, और अगर उ आता है तो छोटा ऊ ही लगाना है। ये आप बच्चों को इस तरह से बोल के याद करा सकते हैं। जैसे बुधवार है, ठीक है, बू है तो ब में छोटा ऊ ही लगेगा। शुक्रवार है तो तालाब स है, उसमें भी छोटा ऊ ही लगेगा, ठीक है। तो आप इस तरह से बच्चों को, तो इस तरह से आप बच्चों को सिखा सकते हैं दिनों के नाम में छोटी ई और छोटा ऊ, ठीक है। मतलब जितनी भी ई लगेगी छोटी ई लगेगी और जितना भी ऊ लगेगा छोटा ऊ लगेगा। हाँ, बच्चों को जब भी आप worksheet दीजिए तो ये जो है आपको ये जो कैप है वो लगा करके जरूर देना, जिससे उन्हें लिखने में सहूलियत हो, ठीक है। ऐसे बच्चे गड़बड़ हो जाएंगे कैसे क्या लिखें, लेकिन ये आपको जरूर देना है लगाकर। ये वन क्लास में नहीं दिया जाता, वन क्लास से हट जाता है। फिर आता है तुम्हारा नाम क्या है, तो बच्चों को अपना नाम लिखना है hindi में। तो यहाँ पर हो जाएगा म में ए मेरा, मेरा, फिर नाम। तो इसलिए आप जरूर कैप अलग अलग इस तरह से लगा के उनको दीजिए लिखना, लिखने के लिए। तो मेरा नाम, जो भी आपके बच्चे का नाम है वो लिख देगा, ठीक है, ये देना है। अब आगे है जंगली जानवरों के नाम लिखे हैं, उसी तरह पांच ये भी लिखना है जंगली जानवरों के नाम, फिर फलों के नाम, ये सब पालतू पशुओं के नाम, इस तरह से बच्चों को लिखने के लिए आता है। अगर मैं यही बार बार आपसे रिपीट कर रही हूँ कि जो भी उनके syllabus में हो, और अगर ये सब नहीं है उनके syllabus में तो आप ना दें, जो उनके syllabus में वो दें, ठीक है। ukg में भी बच्चों को ये सब पढ़ाया जाता है। फिर ये तो जरूर रहता है जोड़कर लिखो, जैसे म द न है तो क्या लिखेगा बच्चा, मदन। अ द र क तो अदरक, अ न ये आ की मात्रा र तो अनार, ठीक है, ये आ की मात्रा है तो इस तरह से ये वाला तो आप जरूर दें उन्हें, तो अ ना र अनार। फिर खाली जगहों को भरो, ये भी आता है बच्चों को भरने के लिए, जैसे छत पर मत चढ़, तो यहाँ पर बच्चा क्या भरेगा, छत। नल पर जल भर तो जल, ठीक है। फिर सड़क पर मत झगड़, फिर मदन अचकन पहन। तो इस तरह से आप ये भरने के लिए भी दें। फलों के नाम दे सकते हैं पांच लिखने के लिए, ठीक है। तो ये सब आप दे। फिर आप और जैसे अ आ दे फिल इन द ब्लैंक्स में खाली स्थान भरने के लिए, जैसे अ है तो यहाँ क्या लिखेगा बच्चा, आ। फिर छोटी ई है तो बच्चा लिखेगा बड़ी, बड़ी ई, ठीक है। इस तरह से आप, इस तरह से आप फिल इन द ब्लैंक्स बच्चों को दें, ठीक है, स्वर में भी और व्यंजन में भी, यानी कि क ख में भी, तो वो भी बच्चों को दिया जाता है फिल करने के लिए।
तो इस तरह से आप ये सब चीज़ उन्हें दें, ठीक है। ये सब आप ऐसे worksheet बना करके उन्हें दें जिससे उन्हें, आप चाहे तो सबका स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं। ये देखिए, फिर ये, फिर इस तरह फिर इस तरह से ये, ठीक है। तो आप इस तरह ukg में बच्चों को hindi का जो ये मैंने syllabus था वो शेयर किया है। अभी तो लॉकडाउन चल रहा है, तो आप बच्चों को इस तरह से घर में बना करके दीजिए, इससे उनका जो कॉन्सेप्ट है वो बिल्कुल क्लियर हो hindi में, माइंड एनहेंस हो। तो आई होप फ्रेंड्स आपको मेरा वीडियो पसंद आया होगा। तो प्लीज़ आप इससे ऐसे ही worksheet तैयार करके बच्चों को पढ़ाइए, ठीक है। hindi worksheet था ये, और वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ आप इसे लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए, क्योंकि मैं ऐसे ही बच्चों के लिए वीडियोस बनाते रहती हूँ। 6 और 7 क्लास के लिए भी मैंने वीडियो बनाया हुआ है और संस्कृत ग्रामर का और संस्कृत व्याकरण पे भी। तो आप मेरे playlist में जाकर ज़रूर चेक करिए, या फिर डिस्क्रिप्शन बॉक्स में और लिंक पे भी मैं इसे शेयर कर दूंगी, मेरा डिस्क्रिप्शन बॉक्स भी चेक कर लीजिएगा। ओके, फिर थैंक यू, थैंक्स फॉर वॉचिंग।